पिछली हिस्ट्री क्लास में जो हमने पड़ा था, अगर सब को याद है और अच्छे सी समझ गया है तो थम्स अब दिखाओ, अगर रिपीट करना चाहते हो तो थम्स डाउन दिखाओ अभी हिस्ट्री हमने जो पढ़ा आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया है तो आप थम्स अब दिखाओगे, अगर आप चाहते हो कि मैं फिर से पढ़ाओ यह वाला पार्ट तो आप थम्स डाउन दिखाओगे, थम्स अब या थम्स डाउन जो आज हमने इस क्लास में पढ़ा है, अगर आपको ठीक से समझ में आ गया है सारे बच्चों को, तो question number two जो है आपकी textbook में, आप अपनी notebook में solve करोगे, और मुझे दोगे notebook, और उसके बाद आप अपनी break के लिए जा सकते हो Okay, start solving